MetabolismoTV में आपका स्वागत है, आपके मेटाबॉलिज्म और स्वास्थ्य के बारे में सही जानकारी का स्रोत। अगर आप नहीं सोते हैं तो आप वजन नहीं घटा सकते। मैं Frank Suárez हूं, मोटापा और मेटाबॉलिज्म का विशेषज्ञ। प्यूर्टो रिको में 6000 से अधिक लोगों और मैक्सिको, कोस्टा रिका, पनामा जैसे अन्य देशों में हजारों लोगों के साथ पूरे अभ्यास के दौरान हमने पाया है कि अगर कोई व्यक्ति अच्छी तरह से नहीं सोता है तो वह वजन भी नहीं घटाता। ध्यान दें, जब आप अच्छी तरह से नहीं सोते हैं, जैसे कि जब आप लगातार और आरामदायक नींद नहीं ले पाते हैं, तो यह आपके शरीर में अत्यधिक तनाव पैदा करता है। आपने पहले ही किताब एल पोडर डेल मेटाबॉलिज्मो में देखा होगा कि एक अध्याय है जो बताता है कि तनाव क्यों वजन बढ़ाता है। तनाव वजन बढ़ाता है क्योंकि कोई भी तनाव की स्थिति, चाहे वह जीवन का तनाव हो या नींद न आने का तनाव हो, एड्रेनल ग्रंथियों को, जो गुर्दों के ऊपर होती हैं, कोर्टिसोल का उत्पादन करने के लिए प्रेरित करती है। कोर्टिसोल कोर्टिसोन की तरह है, इसे कोर्टिसोल कहा जाता है अगर इसे शरीर बनाता है, और इसे कोर्टिसोन कहा जाता है अगर इसे फार्मास्यूटिकल बनाता है। ये एक ही कुत्ता है लेकिन अलग पट्टा। जिस तरह से किसी व्यक्ति को कोर्टिसोन का इंजेक्शन देने से वजन बढ़ता है, उसी तरह उसके शरीर का कोर्टिसोल भी वजन बढ़ाता है। दुर्भाग्यवश जो सबसे अधिक मोटा करता है वह है पेट, पेट का हिस्सा, यही सबसे ज्यादा और अधिक मोटा करता है, तनाव। अब जब कोई व्यक्ति अच्छी तरह से नहीं सोता है तो यह शरीर के लिए बहुत तनावपूर्ण होता है। शरीर को कोशिकाओं की मरम्मत के लिए अच्छी नींद की आवश्यकता होती है। वह समय जब शरीर हर उस चीज की मरम्मत करता है जो क्षतिग्रस्त है, जब आप सोते हैं। यदि आप अच्छी नींद नहीं लेते हैं तो शरीर मरम्मत नहीं कर पाता और आप थके हुए ऊर्जा की कमी के साथ पूरे दिन शरीर को घसीटते हुए उठते हैं। लेकिन एक दिलचस्प बात है, अगर आप ग्लूकोज की जांच करें, मतलब अगर आप तय करें, भले ही आप डायबिटिक ना हो, आप एक ग्लूकोमीटर ले सकते हैं और अगर आप जिज्ञासु हो जाएं तो आप खाली पेट ग्लूकोज की जांच करना शुरू कर सकते हैं और आप देखेंगे कि जिस दिन आपने नींद नहीं ली उस दिन सुबह ग्लूकोज का स्तर कभी-कभी 101 से ऊपर होता है। 100 से ऊपर का ग्लूकोज आपको मोटा कर देगा। ग्लूकोज का स्तर सुबह 85 या 85 मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर या उससे कम होना चाहिए। अगर आपका शुगर लेवल 100 से अधिक है तो आप वजन बढ़ाएंगे और कोई तरीका नहीं है, आप कितना भी व्यायाम करें। यदि आपने अच्छी नींद नहीं ली है और सुबह आपकी ग्लूकोज का स्तर 100 से ऊपर है तो आप वजन नहीं घटा पाएंगे, क्योंकि इतनी अधिक ग्लूकोज हमेशा इंसुलिन की समान मात्रा के साथ आती है और ये दोनों ही वसा का उत्पादन करते हैं, इसलिए आप वजन नहीं घटा पाएंगे। कुंजी ये है कि आप अच्छी नींद लें। सोने के लिए क्या किया जाए? नींद के लिए क्या काम करता है? खैर, एक व्यक्ति को सोने के लिए सबसे पहले जो करना चाहिए वह है इस किताब को पढ़ना और यह जानना कि उसका तंत्रिका तंत्र किस प्रकार का है। यदि आप जानना चाहते हैं कि आपका तंत्रिका तंत्र किस प्रकार का है, एपिसोड नंबर 199 देखें। बोर्ड पर जाऊंगा ताकि उन कारकों को समझा सकूं जो आपको सोने में मदद कर सकते हैं।
इस किताब में एक अध्याय है जिसका नाम है हम सब समान नहीं हैं। यह एक महत्वपूर्ण खोज है जो मैंने चार साल पहले की थी, जिसने नेचुरल स्लिम में सब कुछ बदल दिया, क्योंकि हमारे परिणाम बहुत अच्छे हो गए। लोग अब वजन कम करते हैं और अच्छी नींद लेने लगते हैं। यदि आप नहीं जानते कि आपका तंत्रिका तंत्र किस प्रकार का है, चाहे वह निष्क्रिय तंत्रिका तंत्र हो या उत्तेजित तंत्रिका तंत्र, तो आप अपने शरीर के प्रकार के लिए गलत भोजन खा रहे होंगे और इससे आपके शरीर को तनावग्रस्त हो जाता है और आप सो नहीं पाएंगे, क्योंकि जब शरीर तनावग्रस्त होता है तो वह प्रणाली सक्रिय हो जाती है जिसे सिंपैथेटिक सिस्टम कहते हैं, जो लड़ने या भागने की प्रणाली है, और यह प्रणाली आपको सोने नहीं देगी। जब आप पूरी रात इधर उधर देखते रहते हैं और नींद नहीं आ पाती, आपका सिंपैथेटिक सिस्टम, जिसे हम उत्तेजित तंत्रिका तंत्र कहते हैं, बहुत सक्रिय है। अगर यह बहुत सक्रिय है तो यह लड़ने या भागने का समय है, सोने का नहीं, क्योंकि शरीर या तो उत्तेजित तंत्रिका तंत्र को सक्रिय करता है, जिसे सिंपैथेटिक डोमिनेंट कहते हैं, या फिर निष्क्रिय तंत्रिका तंत्र को, जिसे डॉक्टर पैरासिम्पैथेटिक कहते हैं। अच्छी नींद की कुंजी है कि आप अपने तंत्रिका तंत्र के अनुसार खाएं, यानी अगर आप अच्छी नींद नहीं ले रहे हैं तो आप कभी भी अच्छी तरह से वजन नहीं घटा पाएंगे। आप अधिक उदास, अधिक असहिष्णु, अधिक थके हुए और हर बुरी चीज में अधिक होंगे, है ना? मतलब नींद बहुत ही महत्वपूर्ण है ताकि एक व्यक्ति स्वस्थ और तंदुरुस्त रह सके। वास्तव में देखा गया है, ऐसे क्लिनिकल अध्ययन हैं जो यह साबित करते हैं कि जो लोग सबसे खराब नींद लेते हैं वे लोग सबसे अधिक मधुमेह विकसित करते हैं। हजारों लोगों पर किए गए अध्ययन से यह साबित हुआ है कि जो लोग कम सोते थे वे लोग सबसे अधिक मधुमेह से पीड़ित होते थे, क्योंकि मधुमेह शरीर में अत्यधिक तनाव के कारण उत्पन्न होती है। इसीलिए कुछ लोग उदाहरण के लिए जो एक भयानक दुर्घटना का शिकार होते हैं या किसी प्रियजन को खो देते हैं, तुरंत मधुमेह विकसित कर लेते हैं, क्योंकि मधुमेह और थायराइड दो ग्रंथियां हैं, अग्न्याशय और थायराइड दो ग्रंथियां हैं जो तनाव से बहुत प्रभावित होती हैं। लेकिन हम नींद की महत्ता के बारे में बात करेंगे। अपने मेटाबॉलिज्म को पुनः प्राप्त करने के लिए आपको अपनी नींद को पुनः प्राप्त करना होगा। आपके लिए सोने के लिए कौन सी चीजें महत्वपूर्ण हैं? एक, सही भोजन। इसके अलावा एक आरामदायक बिस्तर, शांत वातावरण आपके तंत्रिका तंत्र के लिए, जो आपके शरीर के विभिन्न कार्यों को नियंत्रित करता है। यदि आप जानना चाहते हैं कि आपका तंत्रिका तंत्र किस प्रकार का है तो एपिसोड नंबर 199 पे देखें, जहां मैं पांच प्रश्नों को समझा रहा हूं, या मेटाबॉलिज्म की शक्ति किताब या बिना समस्याओं के मधुमेह किताब देखें, और आपको एक अध्याय मिलेगा जिसका नाम है हम सब समान नहीं हैं, जहां यह समझाया गया है कि आप कैसे जान सकते हैं कि आपका तंत्रिका तंत्र किस प्रकार का है। उदाहरण के लिए, एक व्यक्ति जिसका तंत्रिका तंत्र उत्तेजित हो, अगर वह सोने से पहले वसा खाता है तो वसा उसके तंत्रिका तंत्र को उत्तेजित कर देगी और उसे सोने नहीं देगी। एक व्यक्ति अगर वह नमकीन खाता है तो नमक उसे और अधिक उत्तेजित करेगा। इसका मतलब है कि आपको अपने शरीर को ऐसे खाद्य पदार्थ देने के लिए कई बातें जाननी होंगी जो उसे आराम करने में मदद करें ताकि आप नींद ले सकें। सबसे पहले सही खाद्य पदार्थ हैं। अब दूसरी बात यह है कि अच्छी नींद के लिए आपको अपने तंत्रिका तंत्र को शांत करना आवश्यक है, इसलिए आपको आराम की तलाश करनी होगी।
आराम कैसे खोजा जाता है? तो आराम के दो हिस्से होते हैं। एक हिस्सा है जो मांसपेशियों के तंत्र से संबंधित है और दूसरा हिस्सा है जो हार्मोनल तंत्र से संबंधित है। इस प्रकार की शांति मैग्नीशियम से प्राप्त होती है। हम एक मैग्नीशियम का उपयोग करते हैं जिसे मैजिक मैग कहा जाता है। हमारे मामले में नेचुरल स्लिम मैजिक मैग जैसे। मैजिक मैग एक प्रकार का मैग्नीशियम है जो मैग्नीशियम साइट्रेट होता है, जो शरीर को आराम देता है। इसे सोने से एक घंटे पहले उपयोग किया जाता है। यह एक तरह की चाय की तरह होता है जिसे लोग पीते हैं और जो लोग इसका उपयोग करते हैं वे इसके प्रति थोड़ा सा आदी हो जाते हैं, क्योंकि पहली बार वे गहरी नींद में सोना शुरू करते हैं क्योंकि यह सीधे प्रवेश करता है। मैग्नीशियम के आठ प्रकार होते हैं, जैसे कि मैग्नीशियम ग्लूकोनेट, मैग्नीशियम क्लोराइड, जो क्लिनिकल साहित्य में सबसे अच्छा अवशोषित होता है और जिसके सबसे अच्छे परिणाम होते हैं, और जो शरीर को सबसे अधिक पसंद आता है वह है मैग्नीशियम साइट्रेट। यही वह है जो मैजिक बैंड में उपयोग किया जाता है, इसलिए मैग्नीशियम का वह आरामदायक प्रभाव होता है। अब तंत्रिका तंत्र को भी आराम देना है, इसे हम स्ट्रेस डिफेंडर कहते हैं। स्ट्रेस डिफेंडर एक यौगिक है जो तनाव के लिए है, जो मूल रूप से तब उपयोगी होता है जब हम चाहते हैं कि कोई व्यक्ति सोए। तो हम उसे कहते हैं कि एक गिलास मैजिक मैग पिए, तीन या चार कैप्सूल स्ट्रेस डिफेंडर लें और लोग सो जाते हैं क्योंकि वे सो जाते हैं। बिल्कुल, आपको इसे सही खाद्य पदार्थों के उपयोग के साथ मिलाना होगा, लेकिन ये तीन चीजें मिलकर कभी असफल नहीं होती कि एक व्यक्ति अच्छी नींद ले, सुबह कम ग्लूकोज के साथ उठे और वजन कम कर सके। और यह सच है, और मैं आपको यह इसलिए बता रहा हूं क्योंकि सच हमेशा जीतता है।